नमस्कार दोस्तों, NK monitor चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। chanakya niti की एक और वीडियो आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूं। chanakya niti को पूरी तरह और अच्छे से समझने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। दोस्तों, आजकल लोग सामने से कुछ अलग और अंदर से कुछ अलग ही दिखते हैं। हर व्यक्ति के अंदर कुछ गुण और कुछ अवगुण होते हैं। ठीक उसी तरह से उनके विचार भी अलग होते हैं, जिसकी वजह से सोचने और समझने की क्षमता भी अलग होती है। लेकिन क्या आपको पता है, कई बार आप जो काम करते हैं वो आपको तो सही लगता है, लेकिन किसी और को सही नहीं लगता। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें, ऐसा कई बार होता है। दोस्तों, भारतीय परिवारों में नारी लक्ष्मी का स्वरूप मानी गई है। मां अन्नपूर्णा ने उन्हें पोषण का वरदान दिया है। ये बहुत ही पुरानी सूक्ति है, जहां नारी को पूजा जाता है वहां देवता रमण करते हैं। जिस तरह महिलाएं कुल की लाज को बचाने का काम करती हैं, अपने नैतिक और सामाजिक आचरण को पवित्र रखती हैं, वहीं कुछ स्त्रियां ऐसी भी होती हैं जिनके द्वारा किए गए काम पूरे कुल के विनाश का कारण बनते हैं। ऐसे में अब ये बड़ा सवाल उठता है कि कैसे पता किया जाए कि कौन सी महिला पवित्र है। दोस्तों, आज हम आपको महिलाओं के बारे में कुछ विशेष बातें बताने जा रहे हैं, जिनके आधार पर हम ये तय कर सकते हैं कि कौन सी महिलाएं अन्य महिलाओं से अलग हैं और वो हमेशा अपने पति से प्रेम करने वाली होती हैं, गैर पुरुष के बारे में सोच भी नहीं सकती। इसलिए आज हम आपको पवित्र और पतिव्रता स्त्री के कुछ लक्षणों के बारे में बताएंगे जो कभी अपने पति को धोखा नहीं देती। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको इन्हीं विशेष लक्षणों के बारे में जरा विस्तार से बताएंगे। दोस्तों, कृपया आप सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाएंगे। और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, सबसे पहले तो आपको बता दें, जिन लड़कियों के शरीर पर हल्के हल्के रोएं होते हैं वो लड़कियां हमेशा पवित्र मानी जाती हैं। जी हाँ दोस्तों, कहा जाता है ऐसी लड़कियां किसी भी परिस्थिति में अपने पति का साथ नहीं छोड़ती। ये लड़कियां किसी भी परिस्थिति से डरती नहीं हैं।
दोस्तों, बताया जाता है जिस लड़की की भौं पतली होती है वो हमेशा अपने पति के लिए वफादार मानी जाती है। इतना ही नहीं, ये हमेशा ही अपने पति के लिए समर्पित रहती हैं। ये अपने पति को सच्चा प्रेम करती हैं। इसके अलावा ये भी माना जाता है कि ये महिलाएं सभी के बारे में अच्छा सोचती हैं। ये दिल की हमेशा साफ रहती हैं। इसके साथ ही ये लड़कियां बहुत संस्कारी मानी जाती हैं। दोस्तों, आपको बता दें, जिस किसी भी स्त्री के मस्तिष्क या सिर पर तिल होता है वो तीव्र बुद्धि और उच्च आत्मविश्वास वाली होती हैं। ऐसी स्त्री में माता सीता के गुण विद्यमान होते हैं। इनका दिल बहुत बड़ा होता है। ये अपने घर परिवार के संस्कारों को कभी नहीं भूलती। अपने पति से सच्चा प्रेम करती हैं और अपने पति के हर काम में हमेशा उनका साथ निभाती हैं। दोस्तों, आज का वीडियो बस यहीं तक। हम आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि भविष्य में आने वाली हमारी सभी वीडियोस को आप आसानी से देख सकें। दोस्तों, मैं मिलता हूं आपसे एक ऐसी ही इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।